Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, Mcc के शेड्यूल के मुताबिक Second round के रजिस्ट्रेशन आज 18 नवंबर 2020 से स्टार्ट होने हैं और Choice filling की डेट 19 नवंबर 2020 से 22 नवंबर 2020 तक है। पेमेंट 22 नवंबर 2020 को शाम सात बजे तक कर सकते हैं। वैसे ये शेड्यूल एक दो दिन तक एक्सटेंड होने की संभावना है। इसकी इन्फॉर्मेशन हमें आज शाम पाँच बजे तक मिल जाएगी। या तो ये सेम रहता है तो पाँच बजे तक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे या फिर न्यू शेड्यूल रिलीज होगा। जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अभी इस Video में Second round से रिलेटेड रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी दूंगा। तो Video शुरू करने से पहले बता दूं कि Second round में आप जब चॉइस फिल करेंगे तो बड़े ही ध्यान से चॉइस फिल करना है और चॉइस फिल करने के लिए आप हमारी बुक की हेल्प ले सकते हैं, जिसको इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी इसको डाउनलोड किया जा सकता है। अब हम बात करें Second round के कुछ रजिस्ट्रेशन रूल्स के बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो सबसे पहला पॉइंट्स ये है कि जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनको Second round में रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में सिर्फ गवर्नमेंट के लिए ही अप्लाई किया था और वो Second round में डीम्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो रीसेट रजिस्ट्रेशन का यूज कर सकते हैं। यानी कि जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपको एक रीसेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो उसमें आप उसका यूज करके रिमेनिंग सिक्योरिटी फीस पे करके डीम्ड के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। सेकंड पॉइंट यह है कि जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो Second round में फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसका स्टेप बाय स्टेप का Video मैं बना चुका हूँ, वो आप देख सकते हैं। उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फीस पे करने के बाद चॉइस फिल कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट ये है कि ईएसआईसी के आईपी कोटा की सीट Second round में अलॉट होंगी। तो जिन कैंडिडेट ने आईपी कोटा के अंडर सीट लेना है और जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है, फर्स्ट रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है फर्स्ट राउंड का, तो वो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। उनको सिर्फ ईएसआईसी कोटा की डिटेल देनी होगी, तो उनको ईएसआईसी कोटा की चॉइस फिल में सीट शो हो जाएंगी। तो इस प्रकार से आप आईपी कोटा के लिए अप्लाई कर सकते हैं Second round में। तो ये जानकारी थी रजिस्ट्रेशन के बारे में। बाकी अपडेट मिलते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए Video में, तब तक के लिए जय हिंद।